देखे लेते हैं इस सबसे हैँ चोले हमें क्या दिया गया है 10 अशिक प्लेस इकल घग में 12च तपीस सेघ्माटिक स्कूल दिया गया है हूँ अगर आप इन 10 सेकंड्स के अंदर अपना निकाल दे दें तो आप अपना असर हमें एक कॉमेड़ बॉक्स मेंशन कर सकते हैं चलिए आपका समय शुरू होता है अगर अगर आपने 10 सेकंड्स के अंदर अपना निकाल दिया है तो आप अपना असर हमें कॉमेड़ बॉक जिसका सम्म आपके एकुल होगा 11 के एकुल होगा और आपको भी यहाँ पे एकुल दिया गया है 11 के एकुल दिया गया है next 20 प्लस 3 जिसका सम्म आपके एकुल होगा 23 के एकुल होगा और आपको यहाँ पे एकुल दिया गया है 47 के एकुल दिया गया है next 30 plus 4 जिसका समब आपका समएंचas equal होगा 34 के equal होगा और आपको यहाँ पे equal दिया गया है और आपको इस particular question में क्या find करना है 40 plus 5 जिसका समफ आपका समएंचas equal होगा 45 के equal होगा और आपको यहीं पे बताना एक question marks कीजगा यहाँ पे आपकेसगral सा नमबर आएगा अगर आप इस question को दियान से देखो तो इस particular question में simply आपको क्या फोर्म रहा बनेगा सबसे पहले स्टेम में आपको क्या करना है आपको लेना है first number को जो कि आपके पास है 10 और उसी 10 को लिखना आपको यहां पे और उसके next time में आपको क्या करना है आपको लेन 11 आपको अपने screen पे भी दिख रहा है इसी तरह next में भी आपका same formula यूज होगा यानि कि सबसे पहले स्टेम में लेना है आपको first number को जो कि आपके पास है 20 और उसके next time में आपको क्या करना है आपको लेना है second number को जो कि आपके पास है 3 और उसी 3 का लेना आपको cube 3 का cube जो कि आपके एकुल होगा 27 के एकुल होगा और last step में आपको करना है इन दोनों number को plus यानि कि आपको plus करना है 20 plus 27 जिसका सम्द आपके एकुल होगा 47 के एकुल होगा और 47 आपको अपने screen पे भी देख रहा है इसी तरह next में भी आपको same formula यूज होगा यानि कि सबसे पहले step में कि आपके एकुल होगा 125 के एकुल होगा और last step में आपको इन दोनों number का सम यानि कि आपको sum करना है 40 plus 125 जिसका सम्द आपके एकुल होगा 165 के एकुल होगा यानि कि जहां पे आपको question marks दिक रहा है वहाँ पे आपको आपको क्या आएगा 165 आएगा अगर आपने पहले इस question को solve कर दिया है तो आप अपना answer हमें comment box में mention कर सकते हैं I hope this video find a informative thank you for watching it